तो हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से स्वागत है आपका AForArjun classes में। तो हिंदी वाली सीरीज में हमारा चल रहा था संधि, और संधि में मैंने आपको स्वर संधि तो करवा दी थी। स्वर संधि के मैंने एक प्रैक्टिस भी करवाया था आपको, जिसमें टॉप 25 के क्वेश्चन करवाए थे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे। होपफुली आपके वो समझ में भी आ गए होंगे। अब बढ़ते आगे, तो एक और संधि आज हमको करनी है, उस संधि का नाम है व्यंजन संधि। देखिए, अगर आप जनरल सिलेबस की बात करोगे तो व्यंजन संधि और विसर्ग संधि सिलेबस में ही नहीं है। ukssc का जो जनरल सिलेबस था, बट ukpsc पूछ देता है। विसर्ग संधि तो फिर भी बहुत कम पूछी जाती है, और विसर्ग संधि ऑप्शन देख के नॉर्मली लग भी जाती है। तो विसर्ग संधि मैं स्किप भी कर दूंगा। इन द केस अगर आपको जरूरी विसर्ग संधि भी पढ़नी है तो आप कमेंट करके बता देना, उसकी भी एक वीडियो बना दूंगा मैं। मैं तो व्यंजन संधि को भी स्किप कर रहा था क्योंकि सिलेबस में बहुत कम आती है, आती नहीं है, स्वर संधि पूछी जाती है। बट फिर भी ukpsc पूछ लेता है तो मैं व्यंजन संधि के रूल आपको कुछ हद तक पढ़ा दूंगा। इसके अलावा व्यंजन संधि के बारे में जो बताऊंगा मैं, तो बुक अगर आप पढ़ोगे हिंदी ग्रामर की, तो व्यंजन संधि के 17 रूल है, 17। तो 17 रूल नियम कानून लिखने पढ़ने की कोई जरूरत है नहीं आपको। 2 या 3 जो मैक्स रूल है इसके, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, उन नियम कानूनों की मैं इसमें बात करूंगा। बाकी जैसे कोई एक रूल है और उस रूल का एग्जाम्पल ही एक है, एक एग्जाम्पल है उस रूल में, करें तो करें कहाँ से लाए एग्जाम्पल। तो व्यंजन संधि बहुत ज़्यादा पूछी नहीं जाती है, बट फिर भी इसके 2-4 नियम कानून है, वो नियम कानून आज हम पढ़ने और सीखने की कोशिश करते हैं। बट मेन मुद्दा है वो है प्रैक्टिस का। संधि प्रैक्टिस का गेम है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस उतना ज़्यादा अच्छा आपका हाथ हो जाएगा। स्वर संधि में कोई दिक्कत हुई होगी, स्वर संधि का एक और पार्ट बनाना है, कुछ चाहिए होगी स्वर संधि के रिगार्डिंग, तो मैंने उस क्लास में भी बोला था, आप प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पे या कमेंट करके बता देना कि स्वर संधि में आपको दिक्कत क्या लगी है। स्वर संधि में आपको जो भी दिक्कत लगी होगी वो मुझे आप करके बता दीजिएगा, उस दिक्कत को सॉल्व कर लेंगे। मगर आज पढ़ते हैं व्यंजन संधि। व्यंजन संधि आपको पता है, व्यंजन संधि को सीखने से पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए, और वो आप मेरी वर्णमाला वाली क्लास देख लीजिएगा। ये क, ख, ग, घ, ग, ये आपको आने चाहिए। मैं यहाँ पे पूरे ही लिख देता हूँ, सॉरी पहले इसे लिख देने चाहिए थे, बट आप भी अगर आप कॉपी में है आपके पास पकड़ी हुई तो आप भी लिख लीजिएगा। ठीक है, इसके बारे में क्या है हमें आना चाहिए तभी हमारे व्यंजन संधि हो पाएगी। तो मैं जब जब बोलूंगा प्रथम वर्ग तो आप समझिएगा इनकी बात हो रही कचट तप, ठीक है, इसमें एक बात आएगी तृतीय वर्ग, तो तृतीय वर्ग एक दो तीन ग ज ड़ द ब, इनकी बात हो रही है। और जब मैं बोलूंगा पंचम वर्ग तो अंग या ण न म, इनकी बात हो रही है। तो इसमें बार बार मैं एक ऐसा वर्ड यूज करूंगा, प्रथम वर्ड का चेंज तृतीय वर्ड में या प्रथम वर्ड का चेंज पांचवें वर्ड में, तो ये वाला शब्द आपको बार बार देखने के लिए मिलेगा। तो बार बार मैं ये नहीं बोलूंगा का चा टा तप, मैं बोलूंगा प्रथम वर्ग तो इनमें से कोई भी, मैं बोलूंगा तृतीय वर्ग तो इनमें से कोई भी, और मैं बोलूंगा पंचम वर्ग तो इनमें से कोई भी। एक सिंपल सी बात है, होपफुली कोई दिक्कत नहीं होगी। तो व्यंजन संधि को सीखने से पहले हम इसका पहला नियम सीखते हैं। और व्यंजन संधि का पहला नियम क्या बोलता है, व्यंजन संधि का नियम वन क्या बोलता है? तो व्यंजन संधि का नियम वन बोलता है एक का तीन में परिवर्तन, एक का तीन में परिवर्तन। और एक का तीन में परिवर्तन कैसे होता है वो देखते हैं। मतलब जो प्रथम, मैं इसको शॉर्टकट में लिख देता हूं, एक का तीन, यही एक रूल बना दो आप। किताब में तो बहुत डिटेल में लिखा हुआ है, लेंथ ही लिखा हुआ है, किताब के हिसाब से चलूंगा तो समझ में नहीं आएगा। स्वर संधि की भी पहली वीडियो मेरी देखना, यही कोशिश करी मैंने कि किताब के हिसाब से समझाऊंगा, बच्चे उसमें कंफ्यूज ही हो गए होंगे। बट इसको देखिएगा, एक का तीन कैसे? एक का तीन का मतलब यह है कि जो ये प्रथम वर्ग है ना, ये चेंजेस किस में हो जाएगा, तृतीय वर्ग में हो जाएगा। अब प्रथम वर्ग तृतीय वर्ग में चेंज कब होगा और प्रथम वर्ग तृतीय वर्ग में चेंज क्यों होगा, उसको देखने की कोशिश करते हैं। अगर प्रथम वर्ग तृतीय में चेंज हो रहा है तो इसके लिए आपको देखना पड़ेगा पुरानी वाली लिस्ट। अगर इसका मेल किसी से भी हो रहा है तो ये क्या बन जाता है, गा। चा क्या बन जाता है, जा। टा क्या बन जाता है, अड़ा। ता क्या बन जाता है, दा। और पा क्या बन जाता है, व। और ये कैसे कैसे बनता है, इसके लिए आप एक चीज देखिएगा, उसको समझने की कोशिश करिएगा। एक नॉर्मल सा पहले मैं एक एग्जांपल आपको दिखाता हूं, फिर आपको समझ में आएगा। अभी तो मैं बता भी नहीं रहा हूं कैसा, मगर एक का तीन होता कैसा है सर आप मुझे पहले ये बता दो। तो एक का तीन होने के लिए आपको लिखना पड़ेगा एक शब्द, एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे एक शब्द है दिगंबर, तो इसका जो संधि विच्छेद होता है, ये संधि विच्छेद होता है दिक। इसका संधि विच्छेद क्या होता है, दिक, और का पे लगाना पड़ेगा हलंत क्योंकि व्यंजन संधि, प्लस अंबर। तो एक का तीन बोले तो ये क्या है, का, और ये क्या है, गा। का कौन सी लाइन में आता है, प्रथम, और गा कौन से में आता है, तीन। तो प्रथम का तीन में परिवर्तन ऐसे होता है। अभी सिखाया नहीं है, सिखाऊंगा, मैं तो एग्जाम्पल दे रहा हूं कि ऐसे चेंज हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल लिखिएगा, एक और एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूंगा तो एक और एग्जाम्पल आपके पास आएगा, और वो एग्जाम्पल क्या है वो देखते हैं। सद्भावना, एक वर्ड आपता आपके पास सद्भावना, इसको कैसे तोड़ेंगे मेरे प्यारे दोस्तों? तो इसको तोड़ेंगे सत प्लस भावना। तो ये कौन सा है? ता। और ये क्या है? दा। आप देखो ता कौन सा है? ये है ता, ता से तरबूज। तो ता कौन सी लाइन का है? प्रथम। और जो दा से दवाते कौन सी लाइन का है? तीसरा। तो ता का चेंज किसमें हो गया? दा में। पिछली बार का का चेंज किसमें हुआ था? गा में। तो हमेशा जब भी टा बदलेगा ड़ा में, चा बदलेगा जा में, पा बदलेगा बा में, ऐसे परिवर्तित हो जाता है। इसी को बोलते हैं एक का तीन नियम, एक का तीन नियम, ऐसे परिवर्तित होता है। इसके दो एग्जाम्पल मैंने लिखे, मगर एक का क्या हमेशा तीन में होगा? हमेशा तो नहीं होता। तो इसलिए आपको रूल पढ़ना पड़ेगा, क्या होता है इसके लिए रूल, उसको देखने की कोशिश करते हैं। अब क्या होता है वो देखो, यदि प्रथम का मेल, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, किसी भी तीसरे से, प्रथम का मेल किसी भी चौथे से, प्रथम का मेल किसी भी तीसरे से और किसी भी चौथे से, प्रथम का मेल किसी भी स्वर से, प्रथम का मेल किसी भी अंतस्थ व्यंजन से, किसी भी अंतस्थ व्यंजन से। अंतस्थ व्यंजन मैंने वर्णमाला में आपको पढ़ा रखा है, या, रा, ला, वा, इनको बोलते हैं अंत्यस्थ व्यंजन, जो कि होते चार। यही पहला नियम है। देखो नहीं समझ में आया ना, ये समझो, दोबारा से समझो, इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा। एक का वर्णन, एक का मेल, एक का मेल मतलब प्रथम वर्ग के प्रथम वर्ण का मिलाप किसी से भी हो जाए, चाहे वो तीसरे वाले से हो, चाहे वो चौथे वाले से हो, चाहे वो किसी भी स्वर से हो जाए या किसी भी अंत्यस्थ व्यंजन, इनमें से किसी से भी हो जाए, तो हमेशा एक का तीन वाला ही लॉजिक लगेगा। कैसे? ये था ना, प्रथम वर्ग में कौन है? क च ट त प। तो इधर मैं अगर लिखूंगा क च ट त प, ये है ना प्रथम वर्ग में। अगर इसका मिलन इनमें से किसी से भी हो जाए, चाहे गा से हो, चाहे जा से हो, चाहे अड़ा से हो, चाहे दा से हो, या चाहे बा से हो, इसका मिलन चाहे इनसे ही क्यों ना हो जाए, घा से हो जाए, चाहे झा से हो जाए, चाहे ढा से हो जाए, चाहे धा से हो जाए, चाहे भा से हो जाए, या इसका मिलन या रा ला वा से हो जाए, चाहे इसका मिलन किसी भी स्वर से हो जाए, किसी भी स्वर से हो जाए, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिए। किसका मिलन? पहले वर्ग का मिलन, चाहे वो का है, चाहे वो चा है, चाहे वो टा है, चाहे वो ता है, चाहे पा है। तो हमेशा जो चेंजेस आते हैं ना, चेंज होने के बाद क्या बन जाता है? पहले का तीसरा अक्षर चेंज हो जाता है। अब पहले का तीसरा अक्षर चेंज कैसे होता है, ये मैंने दो एग्जाम्पल दिखाए थे। देखो, का के बाद क्या आया? आ आया। आ, आ क्या एक स्वर है, तो मैंने यही तो लिखा है, का के बाद अगर कोई स्वर भी आ जाए तो क्या हो जाएगा? का के बाद अगर कोई स्वर भी आ जाए तो क्या हो गया? गा बन गया। देखो का तो है ही नहीं, यहाँ पे क्या बन गया? गा। देखो ता के बाद क्या आ गया? भा आ गया। तो ये देखो आप, ता के बाद आ गया भा, तो <clears throat> तृतीया और चौथा यहां पे लिखा है ना, भा, भा से भालू। और किसके बाद आया? ता के बाद। ता पहला था, अब भा से भालू क्या था? चौथा था। यह आ गया तो वो क्या बन गया? देखो दा बन गया, दा से दवात, और दा से दवात हमेशा तीसरे नंबर पे ही होगा, ता था दा। तो एक का तीन में चेंजेस हो जाते हैं, और एक का तीन में चेंजेस होंगे ना तो ऐसी कंडीशन में होंगे जब किसी एक वर्ग के बाद चाहे तीसरे वर्ग वाला आए, चाहे चौथे वर्ग वाला आए, चाहे अंतस्थ व्यंजन आए, चाहे स्वर आए, वो एक का तीन हो जाएगा। कैसे? मैं दोबारा से लिख देता हूं अगर आप नोट्स बना रहे हो। प्रथम वर्ग के बाद यदि स्वर आए, यदि अंतस्थ व्यंजन आए, यदि अंतस्थ व्यंजन आए, अंतस्थ व्यंजन में क्या है? या रा लावा, चाहे या क्या आ सकता है, या क्या आ सकता है, तीसरा वर्ग आ सकता है, या क्या आ सकता है, चौथा वर्ग आए। इनमें से कुछ भी आ जाए, किसके बाद? प्रथम वर्ग के बाद। अब प्रथम वर्ग क्या है, मैं बार बार बोल रहा हूं, ये इनके बाद, इनके बाद इनमें से कुछ भी आ जाए तो जो ये प्रथम वाला रहता है ना, ये क्या बन जाता है? अपने आप तीन बन जाता है। अब पहला वाला अपने आप तीन कैसे बनता है? कोई बोलेगा सर जी बताओ, तो पहला वाला अपने आप तीन ऐसे बन जाता है। देखो ये पहला वाला था का, और ये अपने आप में क्या बन गया? गा से गा, दिगंबर। ये क्या था? ता से तरबूज, और ये क्या बन गया? से दा से दवात। पहला वाला तीन में, तो पहला वाला अक्सर तीन में चेंज हो जाता है, इसको बोलते हैं एक का तीन नियम। और एक का तीन नियम कब होता है? जब ये ऐसी कंडीशन हो कि एक के बाद चाहे कोई भी स्वर आए, चाहे कोई भी अंतस्थ व्यंजन आए, चाहे कोई भी तीसरा वर्ग आए, चाहे कोई भी चौथा वर्ग आए, एक वाला शब्द अपने ही लेवल के तीसरे वाले में चेंज हो जाता है। और हमेशा कैसा चेंज होगा? का क्या बन जाएगा? गा बन जाएगा। ता क्या बन जाएगा? दा बन जाएगा। चा क्या बन जाएगा? जा बन जाएगा। ऐसे ये चेंज हो जाएंगे।
इसको बोलते हैं व्यंजन संधि। व्यंजन संधि पेपर में बेसिकली सामान्य सिलेबस में तो पूछी नहीं जाती है, पर ukpsc पूछ सकता है। इसके बहुत सारे रूल है, इसीलिए कंट्रोवर्सल भी होता है व्यंजन संधि। मगर फिर भी उम्मीद करता हूँ फाइनल फाइनल में अगर इसे आप समझ चुके होंगे, स्टार्टिंग में थोड़ा कंफ्यूजन भी रहा होगा। अब नहीं समझ पाए तो प्रैक्टिस इतनी कर दो कि आपको समझने की लॉजिक भी जरूरत नहीं है। अब करते हैं इसकी प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस में क्या समझ <clears throat> क्या समझ सकते हैं हम, तो कुछ शब्द लिखाता हूँ आपको, वो करने की कोशिश करते हैं। वो शब्द क्या है, पहला शब्द लिखिएगा, पहला शब्द लिखिएगा दिग्गज, इंपॉर्टेंट। पहला शब्द है दिग्गज। दूसरा शब्द है अब्ज। तीसरा शब्द लिखिएगा आप उद्योग। अगर आपने कॉपी खोली है तो आप शब्दों को लिखने की कोशिश करिएगा कि कैसे कैसे चीजें हो रही है। एक शब्द है वाग्देवी, एक शब्द <clears throat> और लिखने की कोशिश करिएगा, उसका नाम है ऋग्वेद। इसको इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, एग्जाम में आएगा। एक और शब्द लिखने की कोशिश करिएगा, कैसे कैसे चीजें बदलती है और कैसे कैसे चीजें नहीं बदलती है, वह है दिगंत। इनको तोड़ने की कोशिश करते हैं मेरे दोस्तों। क्या बोला था, दिग्गज। अब समझ में आ गया होगा, व्यंजन संधि इसलिए नहीं पढ़ाते, बहुत आसान होता है। ये क्या होगा, दिक प्लस अज है कि नहीं है, का कौन से लेवल का है, प्रथम वर्ग का है कि नहीं है। का तो प्रथम वर्ग पे आता है ना, का प्रथम वर्ग पे आता है ना, ये देखो, ये देखो प्रथम वर्ग पे आता है का, ठीक है। उसके बाद कोई भी क्या आ गया, आ क्या है, आ तो स्वर है, तो मैंने बोला ना का के बाद अगर कोई भी स्वर आ जाए, का के बाद कोई भी स्वर आ जाए तो पहला वाला क्या बन जाएगा, तीसरा बन जाएगा। तो यहाँ पे देखो पहला वाला जो का था ये क्या बन गया, गा तो बन गया, का का क्या बन गया, ये गा बन गया, तो पहला तीसरे में चेंज हो गया। बस ये देखो अब्ज, ये क्या हो जाएगा, अब प्लस जा हो जाएगा, अब प्लस जा हो जाएगा अब्ज। इसको ध्यान में रखिएगा आप। मगर हमेशा व्यंजन संधि सीख रहे हो तो यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा आपको, हलंत लगाना पड़ेगा। पा कौन से लेवल का है, आप देखो पा कौन से वर्ग का है, तो चा चा पा पहले वर्ग का है कि नहीं, ये है पा। और वो क्या बन गया था, पा चेंज होके क्या बन गया था, पा का क्या बन गया था ये बा, बा से बकरी। और बा से बकरी को भी देख लीजिए आप, पा फा बा, बा से बकरी कौन से लेवल का है, तीसरे लेवल का है। तो पहला किस में चेंज हो रहा है, तीसरे में चेंज हो रहा है, इसीलिए इसको बोलते हैं पहला का तीसरा नियम। बस इसके बाद पहले का पांचवा नियम भी आएगा, वो मैं डायरेक्ट लिखा दूंगा आपको, प्रैक्टिस करा दूंगा, बस ये ध्यान में रखिएगा। और व्यंजन संधि प्रैक्टिस का गेम है, not rules का, अदरवाइज सेवनटीन रूल है, तो रूल को फॉलो करना है, बट यहाँ पे नहीं, यहाँ पे प्रैक्टिस देखनी है। मेरे दोस्तों आगे बढ़े, यह है उद्योग।
उद्योग शब्द पेपर में आता है बहुत बार, ये कैसे तोड़ेंगे आप? उत प्लस योग, यस और नो। हमेशा क्या लगेगा व्यंजन संधि में? हलंत। और क्या आता है देखो, ता था और दा, ता था और दा, पहले का तीसरा बन गया ना, ता का क्या बन गया? दा। ऐसी ये हो जाएगा वाक प्लस देवी, का खा गा। देखो का पहला है कि नहीं है, और यहाँ पे क्या बन गया? वाग देवी। ये गा था क्या था? गा से गमला, तो का खा गा, पहले का क्या बन गया? तीसरा बन गया। यहाँ पे क्या है? ऋग्वेद, ये पेपर में आता बहुत बार, तो ये कैसे तोड़ेंगे? ऋग प्लस वेद, इसे कैसे तोड़ेंगे? ऋग प्लस वेद। तो का है, का से कबूतर, खा से खरगोश, गा से गमला, ऋग्वेद। का का क्या बन गया? गा बन गया। ये क्या है? का है, यहाँ पे क्या है? गा है। ऐसे दिगंत, तो ये क्या हो जाएगा? दिक प्लस अंत, दिक प्लस अंत। ये यहाँ पे का है और यहाँ पे क्या बन गया? गा। तो पहले का तीसरा नियम बोलते हैं इसको। अभी इस उम्मीद करता हूं कि कुछ हद तक समझ में जरूर आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, देखते हैं अगला नियम क्या है। उसको बोलते हैं पहले का पांचवा नियम। एक का परिवर्तन किस में होता है? पांच में हो जाता है। मैं इसमें अब तो मैं रूल नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट बताऊंगा कि एक का पांच कैसे परिवर्तित होता है। तो प्यारे दोस्तों दूसरा नियम लिखिएगा, एक का पांच। इससे पहले हमने क्या लिखा था? एक का तीन। तो अब क्या होगा? ये क्या बन जाएगा? ये बनेगा। चा का परिवर्तन या में, टा का परिवर्तन अणा में, ता का परिवर्तन ना में, पा का परिवर्तन मा में। इसी को तो बोलेंगे एक का पांच, एक का तीन हो गया है, एक का पांच देखते हैं कैसे होता है। एक का पांच लिखने के लिए हम डायरेक्ट क्वेश्चन करेंगे। और डायरेक्ट क्वेश्चन कैसे करेंगे, उसको करने की, उसको लिखने की, एग्जाम्पल को समझने की कोशिश करिएगा। कुछ शब्द मैं यहाँ पर लिख रहा हूं, आप उसको कैसे तोड़ेंगे वो देखते हैं। एक शब्द है उन्मत्त, एक शब्द है प्यारे दोस्तों उन्मत्त। दूसरा शब्द लिखने की कोशिश करिएगा। पहले उन्मत्त को अगर मैं तोड़ने की कोशिश करूंगा, कैसे एक का पांच हो रहा है, इसको अगर आपको समझाना है तो उन्मत्त देखो ये टूटेगा उत प्लस, ये कैसे टूटेगा? उत प्लस मत, ऐसे टूटेगा। कोई बोलेगा पहले का पांचवा जरा प्रूफ कराना, तो देखो ता था दा धा न, ता कौन सा है? पहला, और इसी का दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा कौन है? ना। तो ये क्या था? ता से तरबूज, आइए किस में चेंज हो गया? ना में। तो पहले का पांचवा बंद हो गया ना।
तो एक वाला ही ना जो पहला अक्षर है, या तो यह तीन में चेंज होगा या पहला अक्षर क्या होगा, पांच में चेंज होगा। तो बार बार रूल क्यों लिखाने हैं, आप मत करो ना रूल फॉलो। मैं कह रहा हूं हिंदी की कोई भी ग्रामर की बुक है और व्यंजन संधि सीखने, पहले तो ज्यादा जरूरत नहीं होती व्यंजन संधि की, स्वर संधि इनफ है, बट फिर भी सीखना है तो जितने प्रैक्टिस है ना उनको एक बार कर दो बस, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होते हैं। अब वही मैं भी कर रहा हूं, मैं उससे ज्यादा कुछ थोड़ा ना कर रहा हूं। पहले का पांच बनाना है और कोई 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 ऐसी चीज थोड़ा ना करनी, क्या होगा। और मैक्सिमम पहले का पांच तो बोलते हैं ना, मैं तुम्हें बता दूं, बस यही दो लाइन याद रखना, प फ ब भ म, यही चेंज होता है। पा किस में चेंज हो जाता है, माँ में, और ता किस में चेंज हो जाता है, ना में। ये देखना, इसमें सिर्फ यही दो, <clears throat> यही दो होते हैं, बाकी बहुत कम चेंज होते हैं। देखो पा वाला एग्जांपल में तो मैं कोशिश कराता हूं करवाने की कि पा वाला चेंज कैसे हो जाता है पहले वाला पा में, कैसे कैसे चीजें बदल जाती है और कैसे कैसे नहीं बदलती। लिखिएगा अगला क्वेश्चन करने का। एक क्वेश्चन आता है षण्मुख, षटमुख भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, कैसे होता है उसको देखते हैं। एक शब्द है षण्मुख, इस षण्मुख को तोड़ूंगा ना मैं तो ये कैसे टूटेगा, सट प्लस मुख। तो ये जो टा है, टा पहला अक्षर है और टा का चेंज किसमें हो गया, अणा में। देखो ऐसी लाइन आपने पढ़ी होगी ना, टा ठ ड ढ अणा, तो ये पहला अक्षर है और ये पांचवा अक्षर है, तो एक का चेंज किसमें हो गया मेरे दोस्त, पांच में हो गया। ये देखो एक है और इसका चेंज किसमें हो गया दोस्त, पांच में हो गया। तो इसी को बोलते हैं एक का पांच परिवर्तन। सर और एग्जाम्पल कराना है, और एग्जाम्पल करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करके लिखिएगा, ये पेपर में आता है और शुद्ध वर्तनी में भी पूछा जाता है। ये पेपर में आता है, इसे जरूर कॉपी में लिखिएगा, ये शुद्ध वर्तनी में भी पूछा जाता है। आपके सामने लिखा पढ़िएगा इसे। जगन्नाथ, हम नॉर्मल जगतनाथ बोल देते हैं, वैसे क्या बोलते हैं, जगन्नाथ। जगन्नाथ को कैसे तोड़ेंगे, ज ग त, हलंत प्लस नाथ। ये देखो ता है, ये है ता, और ता का चेंज कैसे होगा, ना में होगा ना, एक का पांच तभी तो बनेगा, एक का पांच का बनेगा जब ता क्या बनेगा, ना। तो ये देखो ये ता है और यहाँ पे क्या बन गया था, ये ना बन गया था, आधा ना आया था। तो एक का पांच में चेंज हो सकता है या एक का तीन में चेंज हो सकता है। जगन्नाथ को याद करके लिख लीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है, पेपरों में बार बार पूछा जाएगा, इसलिए आपको ये याद होना चाहिए कि चीजें चेंज हो रही है पर कैसी हो रही है। अगला शब्द है चिन्मय, यहीं पे लिख देता हूं। अगला शब्द है चिन्मय।
और चिन्मय शब्द को तोड़ेंगे तो इसको कैसे तोड़ेंगे मेरे दोस्तों, आपको समझ में आ गया, चित प्लस मय, ये आधा ना बनेगा ना, और आधा ना कौन सा है, पांचवें अक्षर का है, तो इसके लिए क्या चाहिए था मुझे, ता। तो देखो मैंने लिख दिया चित प्लस मय, ये ता पहला वाला अक्षर है और इसी से तो ये ना बना है। तो एक का परिवर्तन या तो तीन में होगा या एक का परिवर्तन पांच में होगा, यही होता है व्यंजन संधि के दो रूल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लिया तो बाकी कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। बहुत इजी है, बहुत आसान है, और इनके जो एग्जाम्पल है उनको याद कर लीजिएगा। एक पेपर में आ रखा था षण्मास, पेपर में आ रखा क्वेश्चन है यूपी के, और उस क्वेश्चन का नाम है षण्मास। ये क्वेश्चन पेपर में आ रखा है, यूपी में आ रखा है, और क्वेश्चन का नाम है षण्मास। इसको करने की कोशिश करेंगे तो कैसे टूटेगा, सट प्लस मास, इसको मास को ऐसा लिखना पड़ेगा, षण्मास। तो देखो ये टा है, और टा का चेंज किसमें हुआ है, अणा में हुआ है, अणा है ना ये, क्यों हुआ है देखो, टा ठ ड ढ अणा, तो अणा पांचवें नंबर का है ना, ये पहले नंबर का, तो एक का चेंज पांच में हो जाता है। और ये पेपर में भी आ रखा है, आप समझ तो गए होंगे अब, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक लास्ट क्वेश्चन लिख लो, एक का पांच वाला रूल, ये बहुत ज्यादा पेपर में आता है वांग में, बहुत ज्यादा पेपर में आता है वांग में, वांग मय, वांगमय में कौन सा होगा, ये अंग है, अंग कौन सा वाला अंग है, ये वाला आता ना, का ख ग घ अंग, ये वाला अंग वांगमय। इसको तोड़ेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, तो इसको तोड़ेंगे वाक प्लस मय। अक्का कौन सा लेवल का है, पहले लेवल का है, और अंग कौन से लेवल का है, पांचवा। तो देखो एक का पांच बन गया ना, का का क्या बन गया, गा बन गया। तो इसी को व्यंजन संधि बोलते हैं। सिंपल है, कभी भी व्यंजन संधि मिलेगी ना, मैं बोल रहा हूँ रियलिटीज में इसका सत्रह रूल है, आपको सत्रह रूल कराएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा और कोई लॉजिक भी नहीं है उसको करने का, हीरो बनने की कोई लॉजिक नहीं है, पेपर निकालना है। आप इन दो रूल को फॉलो करो, इसी में आपका काम बन जाएगा, यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है और इसी से मुझे लगता है कि हो भी जाना चाहिए। इसके बाद विसर्ग संधि पे भी अपनी खोपड़ी खराब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पेपरों में नहीं पूछा जाता है। स्पेशल स्पेशल अलग सिलेबस होगा तो वह अलग बात है, बट नॉर्मली जो जनरल सिलेबस उत्तराखंड का है उसमें तो व्यंजन संधि भी सिलेबस में नहीं है, मगर फिर भी ukpsc व्यंजन संधि पूछ लेता है। तो ये दो रूल अगर आपने याद कर लिए तो आपको इसके बाद कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा अलग अलग रूल होते हैं, ता के भी कुछ रूल होते हैं, अब बहुत सारे रूल होते हैं ता के, माँ के भी कुछ रूल होते हैं। तो क्या क्या होते हैं चीज़ें, कैसे कैसे चीज़ें होती है। ता का एक रूल काफ़ी पेपरों में पूछा जाता है, उस रूल को करने की कोशिश करते हैं, पूछा नहीं जाता है बट उसका एग्जाम्पल ठीक ठाक पूछ लिए जाते हैं, तो उस कोशिश भी करने की कोशिश करेंगे।
ठीक है, तो देख लीजिएगा क्या होता है और क्या नहीं होता है, उनको को, कोशिश करते करने की। मैं डायरेक्ट लिख देता हूं एक शब्द उल्लेख, ये आप ध्यान रखिएगा, एक इंपॉर्टेंट है, ये ताकर रूप में पूछा जाता है एग्जाम में, कहीं पे लिख लीजिएगा उल्लेख। तो उल्लेख को कभी भी आप तोड़ोगे तो ऐसा तोड़ोगे, उत प्लस लेख। या एक और शब्द है, दो ही शब्द है, दोनों पेपरों में पूछे जाते हैं, तल्लीन। इसके लिए आपको ता का रूल लिखने की कोई जरूरत है नहीं, दो एग्जाम्पल के लिए इन्हें तुम डायरेक्ट ऐसे भी तो याद कर सकते हो, तत् प्लस लीन। और अगर दोस्त मैं रूल की बात करूँ ना तो रूल के हिसाब से यह है, अगर ता के बाद ला आए ना तो ला ही बन जाता है। तो देखो ता के बाद ला आया ना तो एक नया ला बन गया आधा ला, ता के बाद ला आया ना तो एक नया ला, ला बन गया आधा ला, ता के बाद अगर नॉर्मल एक ला आए ना तो एक ला एक्स्ट्रा बन जाता है। जैसे वहां पे एक का पांच बन रहा था, एक का तीन बन रहा था। तो ये रूल है, ऐसा ऐसा सत्रह रूल है, ये थोड़ा ना करने में, इसलिए आप इसको ध्यान में रखिएगा पेपर में कैसे कैसे चीज़ें होंगी और कैसे कैसे चीज़ें नहीं होंगी। आपको इनको चीज़ों की करने की कोई भी खास ज़रूरत नहीं है अकॉर्डिंग टू मी। आप एक का तीन और एक का पाँच वाला रूल याद रखिएगा, उसमें ही आपका काम बन जाएगा, उसमें ही आपकी चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि हो कैसे रही है चीज़ें और कैसे कैसे होना भी चाहिए। एक इंपॉर्टेंट और एक लास्ट रूल है, वो है माँ का रूल। उसको देखते हैं क्या चीज़ें होती है और क्या चीज़ें नहीं होती। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अब वो है माँ का नियम। माँ से मछली ये कैसे परिवर्तित होता है? माँ का नियम परिवर्तित होकर क्या बन जाता है? अनुस्वार। या माँ किसमें चेंज हो जाता है? पंचमा अक्षर में। और माँ कैसे पंचमा अक्षर में चेंज होता है उसको करने की कोशिश करते हैं, उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कैसी कैसी चीजें कैसी कैसी चीजें नहीं है। तो माँ का नियम लिखिएगा, पहला शब्द लिखिएगा संकलन। माँ का नियम, ये तीन नियम आपको सीखने हैं और इसी में आपका व्यंजन संधि क्लियर हो जाएगा, ये गारंटेड है। संकलन, प्यारे दोस्तों संकलन को तोड़ना है और कैसे तोड़ेगा तो ये टूटेगा मेरे प्यारे दोस्तों सम प्लस क ल न, ऐसे टूटेगा। तो माँ का नियम क्या बोलता है, माँ के बाद कोई भी स्पर्शी व्यंजन आ जाए, और स्पर्शी व्यंजन मैंने आपको पढ़ा तो रखे हैं, स्पर्शी व्यंजन मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, स्पर्शी व्यंजनों की संख्या कितनी होती है 25, का से लेके माँ तक। स्पर्शी नहीं, ऊष्म संघर्षी व्यंजन भी आ जाएगा ना कभी, शा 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 हा, ये भी आ जाए ना तब भी माँ का क्या चेंज हो जाता है, माँ चेंज हो जाता है अनुस्वार में। तो मैं आपको रूल नहीं पढ़ा है, माँ अनुस्वार में चेंज हो गया। देखो माँ के बाद का आया और ये भी तो एक स्पर्शी व्यंजन है, तो का की जगह क्या आ गया, एक नई चीज आ गई, और ये है अनुस्वार, ऊपर क्या लगा दिया, एक गोला, संकलन। इसके आगे आप बोल लो और चीजें बताओ, तो एक शब्द आता है परंतु यह ऐसा क्वेश्चन है जिसको कोई तोड़ भी नहीं पाएगा, तो ये कैसे टूटेगा? परम प्लस तू, परम प्लस तू, यहां पे लगेगा हलंत। मां के बाद ता आया और ये भी तो एक स्पर्शी व्यंजन है, तो यहां पे क्या बन गया? एक ना आ गया। और ये देखो या तो अनुस्वार बनेगा या तो पंचमाक्षर बनेगा, और ना एक प्रकार का पंचमाक्षर है क्योंकि पांचवें नंबर पे आता है। ये भी मैंने आपको वर्णमाला में पढ़ा रखा है। तो एक माँ का रूल आता है और माँ हमेशा क्या बना देता है? पंचमा अक्षर बना देता है। एक इंपॉर्टेंट करके, और आप इनको याद रखिएगा कि क्या क्या चीजें हो रही है, क्या क्या चीजें नहीं हो रही है, कैसे कैसे चीजें बन रही है और कैसे कैसे नहीं। एक होता है संरक्षक, संरक्षक भी आप यहाँ ध्यान में रख सकते हैं। संरक्षक इसको कैसे तोड़ेंगे? सम प्लस रक्षक, मां के बाद रा, तो ये क्या बन गया? अनुस्वार। तो अनुस्वार का एक नियम होता है और लगभग लगभग जब अनुस्वार पंचम अक्षर आते हैं ना तो माँ वाला ही नियम लगता है। ये वाला पॉइंट ज़्यादा कराने की जरूरत नहीं है। जैसे एक और एग्जांपल लिख लीजिएगा आप, पेपरों में पूछ लिया जाता है ये वाला शब्द भी, अब वो शब्द है संसार, तो इसको कैसे तोड़ेंगे? सम प्लस सार में तोड़ेंगे, बाकी कुछ भी ज़्यादा है नहीं इसमें। और मैं अभी भी आपको कह रहा हूँ व्यंजन संधि से निष्फिक्र रहिए, इन दो तीन नियमों को हल्का सा कॉपी में लिख के एक चक्कर देख लीजिएगा। बाकी हिंदी की कोई भी ग्रामर की बुक फॉलो करते हो आप, माँ वाला नियम, आप एक का तीन नियम और एक का पांच नियम देख लो, आपको इसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है। और व्यंजन संधि इसका लॉजिक है भी नहीं कि आप नोट्स बनाओ और सत्रह नियम लिखो और उनको लिखते रहो। मैं कह रहा हूं अभी भी एक्सपीरियंस के तौर पे व्यंजन संधि प्रैक्टिस का गेम है। आप बस व्यंजन संधि के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है ना उनको याद कर लो बस। यह संसार है, ये पेपर में पूछ लिया जाता है। सम प्लस सा व्यंजन संधि नाम से ही लग जाती है, व्यंजन संधि ऑप्शन से ही लग जाता है, इसलिए पेपरों में कम पूछे जाते हैं। स्वर संधि के लिए नियम कानून पता होने चाहिए, दैट्स वाई स्वर संधि इंपॉर्टेंट है। और स्वर संधि की दो वीडियो मैं आपको डाल भी चुका हूँ, उसमें कोई प्रॉब्लम हुई नहीं होगी, और उसकी भी मैं प्रैक्टिस करा चुका हूँ। और एक ये है व्यंजन संधि, और कल से एक नया टॉपिक सीखेंगे हिंदी में, ये इनफ है मेरे हिसाब से। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में।